नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है सैमसंग गैलेक्सी M31 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में ऑटो चेंज वॉलपेपर कैसे सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आ, ये लॉक स्क्रीन आपको यहाँ पे रोज़ अलग-अलग देखने को मिलती है और बदल बदल के यहाँ पे आपको वॉलपेपर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी स्टोरी सेट कर रखी है, तो यहाँ पे आपको स्टोरी वगैरह देखने को मिलेगी अलग-अलग। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इसकी स्टोरी पे चले जाएंगे। तो इस टाइप से आप स्टोरी या फिर Lock Screen magazine कैसे सेट कर सकते हैं, तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। अब आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। और वॉलपेपर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको वॉलपेपर सर्विस पे क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लॉक स्क्रीन स्टोरी पे चेक मार्क कर रखा है। बाय डिफ़ॉल्ट आपका नन पे क्लिक होता है, तो इस पे आपका क्लिक होगा जब, तो आपको क्या करना है, Dynamic Lockscreen पे आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपने कैटेगरी के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं कि आपको लाइफस्टाइल के चाहिए या लैंडस्केप मोड वगैरह ये सब वॉलपेपर चाहिए या फिर फूड के कंटेंट चाहिए। तो यहाँ पे आप कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं। और कैटेगरी चूज़ करने के बाद अगर आप इस पे क्लिक करके सेटिंग पे जाएंगे तो सेटिंग पे जाने के बाद आपको डाउनलोड यूजिंग मोबाइल डेटा पे आपको क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि ना रोज़ आपके अपने मोबाइल डेटा से कनेक्ट होते ही अलग-अलग वॉलपेपर डाउनलोड होंगे आपके इस पे, आपके स्टोरेज में डाउनलोड नहीं होंगे, आपके यहाँ पे डाउनलोड होंगे लॉक स्क्रीन पे और अलग-अलग आपको यहाँ पे शो करेंगे आपके इंटरनेट से कनेक्ट होने के बाद। और इसके बाद ऑटो अपडेट पे आप क्लिक करेंगे तो ये अपने आप ही अपडेट होगा, आपको अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको इन दोनों को क्लिक कर देना है। तो Dynamic Lockscreen आपका वो हो गया जो आपका वो ऑटो वॉलपेपर चेंज जिसे आप बोलते हैं। तो मैं इस पर मान लीजिए क्लिक कर देती हूँ। मान लीजिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया, इस पर आपको क्लिक कर देना और इसके बाद आप बैक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Dynamic Lockscreen आपका सेट हो चुका है सक्सेसफुली। आपको मिनिमम यहाँ पे कोई भी एक कैटेगरी आपको चूज़ कर लेनी है। तो डाउनलोड होने के बाद ये आपके ऐसे दिखाई देंगे लॉक स्क्रीन पे और इसके बाद आप बैक कर देंगे और इन दोनों को आपको चेक मार्क रहने देना है, तभी ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड होते रहेंगे, आपको रोज़ रोज़ डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी। और इसके बाद मैं आपको बैक करके दिखा देती हूँ।
आप ऐसे अनलॉक करेंगे तो आपको रोज़ अलग-अलग उसी कैटेगरी के अकॉर्डिंग वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी आपकी बिल्कुल चेंज हो गई है, लैंडस्केप में दिखाने लग गया है अलग-अलग वॉलपेपर। और यहीं अगर आप लॉक स्क्रीन स्टोरी पे क्लिक कर देंगे और अप्लाई पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको स्टोरी देखने को मिलेंगी अलग-अलग। तो इस टाइप से आप यहाँ पे दो तरह की लॉक स्क्रीन यहाँ पे सेट कर सकते हैं, ऑटो चेंज वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। तो आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।